तो क्या हाल है आप सभी की? उम्मीद करते हैं सब बढ़िया होंगे, सब मौज काट रहे होंगे और अपने अपने घर पे मस्त होंगे। तो देखिए, जैसे कि आपको पता है कि यूरोप एक ठंडा महाद्वीप यानी कि एक कोल्ड कॉन्टिनेंट के रूप में माना जाता है, क्योंकि वहाँ पर अक्सर हमने देखा है स्नोफॉल बहुत ज़्यादा होती है और ऑस्ट्रिया और स्विट्ज़रलैंड जैसे ठंडे देश भी वहीं पर ही स्थित है, जो अपनी कोल्ड नेचर की वजह से बहुत ज़्यादा जाने जाते हैं। और यूरोप के ठंडे होने की एक ख़ास वजह भी है, और वो ये वजह है कि यूरोप में कोई भी डेजर्ट नहीं है, यानी कि कोई भी रेगिस्तान आपको नहीं मिलेगा। लेकिन ये सिर्फ अभी तक की बात है, लेकिन अब यहाँ पर एक ऐसा देश सामने आया है जो धीरे धीरे रेगिस्तान बनता जा रहा है, और वो देश है स्पेन। अब स्पेन में देखा जा रहा है कि भाई स्पेन में इस समय बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही है और वहाँ पर खाने पीने की कमी होती जा रही है, जिसकी वजह से खाने पीने की जो चीज़ें बहुत ज़्यादा महंगी मिल रही है। जो भी वाटर रिजर्वेयर है वो सब के सब सूख गए हैं, जिसकी वजह से पानी बहुत ज़्यादा कम हो गया है, फसलें सूख गई हैं, फसलें बर्बाद हो गई हैं और भी बहुत ज़्यादा बर्बादी की निशानियाँ वहाँ पर सामने निकल कर आ रही है। तो क्या है ये पूरा मामला, आज इसके बारे में पूरी डिटेल के साथ बात करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर देना, वीडियो को चाहे लाइक करो या डिसलाइक करो, लेकिन चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर देना। तो चलिए वीडियो का आगाज़ करते हैं। तो बात करते हैं मामला क्या, हम इसके बारे में क्यों बात करें। तो नॉर्मली आपने देखा होगा कि यूरोप में काफ़ी ज़्यादा ठंड पड़ती है और यहाँ पर स्नोफॉल काफ़ी ज़्यादा होती है, और इसी चीज़ को देखते हुए यूरोप को एक ठंडा महाद्वीप भी माना जाता है, यानी कि कोल्ड कॉन्टिनेंट। और इसकी वजह है कि यहाँ पर आपको कोई भी डिज़र्ट यानी कि रेगिस्तान नहीं मिलेगा। लेकिन अब यहाँ पर सारा चीज़ बदलने वाली है, क्योंकि अब एक देश रेगिस्तान में बदल बदलता जा रहा है, और वो कोई दूसरा देश नहीं बल्कि फ्रांस के पड़ोस में स्थित स्पेन देश, जो धीरे धीरे रेगिस्तान में तब्दील हो रहा है और स्पेन में लगातार सूखा बढ़ता ही जा रहा है। और स्पेन में मौसम का रिकॉर्ड रखने की शुरुआत 1961 से हुई थी, लेकिन लेकिन तब से लेकर अब तक यानी कि 2023 में सबसे ज़्यादा सूखा आया है। और इस स्पेन के शहरों में अप्रैल का महीना सबसे ज़्यादा सूखा रहा है। स्पेन में टेम्परेचर 40 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास है या इससे भी ज़्यादा हो रहा है, जिसकी वजह से स्पेन में जितने भी वाटर बॉडी या वाटर रिजर्वेयर है वो सब सूख रहे हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ कि किस तरह से यहाँ पर जो वाटर रिजर्वेयर है वो सूख रहे हैं। आप देख सकते हैं कि पहले वाटर का लेवल जो है कहाँ तक होता था। आप देख सकते हैं कि जो ब्रिज सा बना हुआ है, ब्रिज नहीं है, ये प्लेटफॉर्म होता है जहाँ से बोट वगैरह चलती है। तो आप देख सकते हैं कि पानी यहाँ पर है ही नहीं, पानी बहुत ज़्यादा दूर है और वो भी बहुत ही कम संख्या में है। और इसी तरह से यहाँ पर एक और है, आप देख सकते हैं कि किस तरह से यहाँ पर पूरा पूरा जो जगह है वो सूख गई है, पानी बहुत कम बचा है। आप देख सकते हैं वाटर लेवल कितना नीचे चला गया है, बिल्कुल ही ख़त्म हो गया है यहाँ पर। आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक बोर्ड भी दिखाई देगी, पहले यहाँ तक होता था पानी, लेकिन अब यहाँ पर भी नहीं है, बहुत दूर चला गया है। तो आप देख सकते हैं कि किस तरह से यहाँ पर जो सूखा पड़ा है, इससे यहाँ पर जो नाले हैं, नदियाँ हैं, झीलें हैं, तालाब है, वो सब चीज़ें सूख गई हैं और स्पेन में पानी की काफ़ी ज़्यादा कमी देखने को मिल रही है। देख सकते हैं आपके फ्रांस 24 का आर्टिकल है, the country is becoming a desert, drought struck Spain is running out of water, यानी कि जो स्पेन है वो धीरे धीरे डेजर्ट बनता जा रहा है। और इसके अलावा जो स्पेन है वहाँ पर पानी की बहुत ज़्यादा कमी हो रही है। तेरह मई का आर्टिकल है। और इसी तरह से यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सरकार वहाँ पर एक प्लान लेकर आ रही है, जिसमें यह होगा कि Spain drought, working outdoor during extreme heat will soon be made illegal, यानी कि अगर आप बाहर कहीं पर कुछ काम कर रहे हो, जैसे कि रोड बना रहे हो, कोई बिजली का काम कर रहे हो, या फिर साफ़ सफाई कर रहे हो, या फिर कुछ भी कर रहे हो बाहर, तो वो चीज़ें इलीगल हो जाएगी। यानी कि अगर आपको कहीं पर काम करना है, या तो फैक्ट्री में करो, घर पर करो, या फिर कहीं पर कुछ भी अंदर इंडोर करो काम, आउटडोर सारी चीज़ें इलीगल हो जाएगी। तो इस तरह से यहाँ पर जो स्पेन की सरकार है वो प्लानिंग कर रही है। और इतना ही नहीं, यहाँ पर फसलों को पानी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, लेकिन पानी वहाँ पर है ही नहीं। तो बहुत सारे जो किसान हैं वो ये कर रहे हैं कि अपना ही कुआँ खोद रहे हैं, अपना ही सबमर्सिबल सेट लगा रहे हैं, जिससे क्या हो रहा है, वहाँ का जो ग्राउंड वाटर है वो नीचे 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 जा रहा है। और इसी वजह से यहाँ पर बहुत सारे जो किसान हैं, जिस तरह से इन्होंने इलीगल वेल बना रखे थे, उनको गिरफ्तार भी कर लिया कि अगर तुम ऐसे ग्राउंड वाटर निकालोगे तो हम तुम्हें गिरफ्तार कर लेंगे। तो देख सकते हैं आपके यहाँ पर 25 से भी ज़्यादा लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया था। वैसे स्पेन को यूरोप का बैक गार्डन माना जाता है, यानी कि यूरोप में अक्सर ऐसे घर होते हैं जिनके बैकयार्ड में लोग फलों के पेड़ लगाते हैं, कोई सब्जी उगाता है, कोई कोई और कुछ और एग्रीकल्चर एक्टिविटी करते हैं, तो उसे बैक गार्डन कहते हैं, पीछे का गार्डन। और पूरे यूरोप में स्पेन को यूरोप का बैक गार्डन माना जाता है, क्योंकि स्पेन अपनी एग्रीकल्चर एक्टिविटी के कारण काफ़ी ज़्यादा फेमस है, क्योंकि स्पेन से बहुत सारे फ्रूट वेजिटेबल्स एक्सपोर्ट किया जाता है दूसरे यूरोपियन देशों को, और वो भी काफ़ी बड़ी संख्या में। तो इसी वजह से स्पेन को यूरोप का बैक गार्डन कहा जाता है। और पानी की कमी में सबसे ज़्यादा सफ़र होने वाले जो लोग हैं वो भी स्पेन से ही है, और वो भी किसान हैं। और इससे ना सिर्फ स्पेन पर फ़र्क पड़ेगा बल्कि पूरे यूरोप पर फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि अल्टीमेटली वो लोग स्पेन से कुछ इंपोर्ट ही नहीं कर पाएंगे, क्योंकि स्पेन के पास कुछ एक्सपोर्ट करने लायक होगा ही नहीं, क्योंकि सारी चीज़ें तो सूख गई है। और स्पेन की एक फार्मर यूनियन COAG के हिसाब से लगभग 60% क्रॉप बिना बारिश और बिना पानी के ख़राब हो चुकी है, जो पूरी तरह से मैच्योर ही नहीं हो पाई है, यानी कि ऐसे ही ख़राब हो गई। और जिस तरह से स्पेन में बारिश नहीं हो रही है और लगातार तापमान बढ़ता ही जा रहा है, तो इस चीज़ से यहाँ पर स्पेन में काफ़ी ज़्यादा सूखा देखने को मिला है। और अगर हम स्पेन की वेदर एजेंसी AEMET को देखें तो स्पेन में सूखा तो 2022 के एंड से ही शुरू हो गया था और फिर सूखा लगातार बढ़ता ही गया और स्पेन के सभी वाटर रिजर्वेयर सूखते गए। वैसे देखा जाए तो अक्सर स्पेन में सूखा लगातार आता रहता है, लेकिन इस बार ज़्यादा खतरनाक सूखा आया है और इसके पीछे की वजह है क्लाइमेट चेंज। और स्पेन के टोटल एरिया का 27% एरिया ड्रॉट इमरजेंसी में, यानी कि यहाँ पर सूखा एक तरह से इमरजेंसी चल रही है, सूखे की इमरजेंसी चल रही है। और अभी तो ढंग की गर्मी आई भी नहीं है जो जुलाई में आती है। अगर ढंग की गर्मी आ जाए तो तब यहाँ पर और भी ज़्यादा खतरनाक गर्मी शुरू हो जाएगी और ज़्यादा खतरनाक हालात हो जाएंगे। लेकिन सवाल ये आता है कि स्पेन में आ रहे सूखे के पीछे क्या-क्या कारण है। तो देखिए, जो सूखा स्पेन में आ रहा है वो पानी की कमी से हो रहा है और इसके पीछे सबसे बड़ा कारण है कि स्पेन में बारिश ही नहीं हो पा रही है। मार्च का महीना तो सबसे ज़्यादा सूखा रहा था, पिछले 100 सालों में 2023 का मार्च का महीना सबसे ज़्यादा सूखा रहा है और इसी महीने में जो बारिश स्पेन में होनी चाहिए थी वो नहीं हो पाई और मंथली बारिश भी सिर्फ 36% बारिश ही हो पाई है, यानी कि बारिश नहीं हो पा रही है जो होनी चाहिए थी। और ऐसा ही अप्रैल में भी चला, अप्रैल महीने में भी नॉर्मल से कम बारिश हुई है, जिसकी वजह से ये साल स्पेन के इतिहास में सबसे सूखे सालों में से एक बन रहा है। और बारिश ना होने से जो वाटर रिजर्वेयर है वो सूख रहे हैं, जिससे ना सिर्फ खेतों में पानी कम मिल रहा है बल्कि यहाँ पर पीने के लिए भी पानी कम पड़ गया है।
स्पेन में एक राज्य है कैटलोनिया, जो स्पेन का सबसे इम्पोर्टेंट राज्य है। तो वहाँ पर जितने भी रिजर्वेयर हैं उनमें सिर्फ 25% में ही पानी है, यानी कि हर चार में से सिर्फ एक ही रिजर्वेयर में पानी है, जो बहुत ही कम है। और इसका सबसे ज़्यादा असर अगर किसी के ऊपर पड़ रहा है तो वो है किसान। और ये सूखा किसानों के लिए एग्जिस्टेंशियल थ्रेट है, क्योंकि किसानों को पानी की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है ताकि वो अपनी फसलों की सिंचाई कर सके। लेकिन जब पानी ही नहीं होगा तो किसान अपनी फसलों की सिंचाई नहीं कर पाएंगे और किसानों को तगड़ा नुकसान होगा। और एक्चुअली इन्हें नुकसान हो भी रहा है और स्पेन की कई सारी फसलें बर्बाद हो गई है, ख़ास करके कॉर्न और ज्वार की, और दूसरी फसलें भी बर्बाद हो रही है। और इसी चीज़ को देखते हुए किसानों ने कहा है कि हम एक रेगिस्तान में हैं, हम एक रेगिस्तान में जी रहे हैं। यानी कि धीरे धीरे स्पेन की सिचुएशन इतनी ज़्यादा ख़राब हो हो गई है कि अब ये एक रेगिस्तान जैसा लगता है, जैसे कि रेगिस्तान में बदलता जा रहा हो। और जिस तरह सूखा आने से फसलें बर्बाद हो रही है तो इस वजह से स्पेन में खाने की कमी पड़ गई है और इसकी वजह से जो खाने पीने का सामान है वो बहुत ज़्यादा महंगा हो गया। और यहाँ पर एक्सपर्ट्स का ये मानना है कि जो फसलें सिर्फ बारिश की वजह से पैदा होती है और सिर्फ बारिश के पानी से ही उनकी सिंचाई होती है, वो सारी की सारी फसलें बर्बाद हो चुकी हैं। लेकिन जिन फसलों को नहरों या टैंकरों के ज़रिए पानी दिया जाता है तो वो फसलें भी ज़्यादा प्रोडक्शन नहीं दे पाएगी और उनमें से आधे का ही प्रोडक्शन हो पाएगा। और अगर मई महीने में स्पेन में बारिश नहीं हुई तो तब यहाँ पर आपदा आ जाएगी, कैटास्ट्रोफ आ जाएगा, डिज़ास्टर आ जाएगी। सी ओ ए जी के अनुसार स्पेन में सूखे ने 3.5 मिलियन हेक्टेयर, लगभग 35 लाख हेक्टेयर, जो 8.6 मिलियन एकड़ ज़मीन होती है, वो सारी फसल बर्बाद हो चुकी है उस ज़मीन की। और ये पूरे सिंचित एरिया का 60% है, यानी कि स्पेन में 60% खेती वाली ज़मीन पर सारा प्रोडक्शन ही ख़राब हो गया। और फसलें नहीं होने से ऐसा नहीं है कि खाने पीने की कमी हो रही है, बल्कि यहाँ पर जानवरों को खिलाने वाले चारे की भी कमी हो गई है, जिससे जानवरों को पालने वाले लोग जो टेंशन में आ गए हैं और इससे डेयरी फार्मिंग में भी बहुत ही ज़्यादा खतरा हो गया है। और इतना ही नहीं, नुकसान फलों को भी हुआ है, अंगूरों की खेती को भी हुआ है, ऑयल प्रोडक्शन को भी नुकसान हुआ है और दूसरी सब्जियों का प्रोडक्शन कम हुआ है। मैं आपको बता दूं कि स्पेन दुनिया का सबसे बड़ा ऑलिव ऑयल का एक्सपोर्टर है, तो यहाँ पर दिक्कत है तो स्पेन ऑलिव ऑयल का प्रोडक्शन नहीं कर पाएगा और फिर शहद का उत्पादन भी नहीं हो पाएगा, क्योंकि मधुमक्खी को परागण के लिए फूल चाहिए जो स्पेन में सारे मुरझा गए हैं पानी की कमी की वजह से। और इसी चीज़ को देखते हुए यहाँ पर स्पेन की सरकार ने 2.2 बिलियन यूरो यानी कि लगभग 20,000 करोड़ रुपए का पैकेज निकाला है, जो किसानों की मदद करने के लिए है और सूखे से लड़ने के लिए मदद करने के लिए निकाला है। लेकिन मुझे नहीं लगता है कि 2.2 बिलियन यूरो से भी कुछ होने वाला है, क्योंकि सूखे ने स्पेन में काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुँचाया है। अगर इससे लड़ना है तो और बड़ा यहाँ पर जो पैकेज है वो अनाउंस करना पड़ेगा। मुझे नहीं लगता कि स्पेन की सरकार के पास और ज़्यादा जो पैकेज है उसको अनाउंस करने लायक पैसा है। तो आई होप आपको सारी बातें समझ में आ गई होगी। तो इस तरह से यहाँ पर जो स्पेन है वो यहाँ पर रेगिस्तान में बदलता जा रहा है। Thank you for watching, I really appreciate your precious time. God bless you all. Now signing off.